जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 21 जुलाई और 22 जुलाई 2022 के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, कौन सा योग बनेगा और इनका प्रभाव आपके जीवन पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में, आपकी धन संपत्ति के बारे में, पारिवारिक स्थिति, व्यवसाय, प्रेम जीवन, स्वास्थ्य, शिक्षा, वैवाहिक जीवन, हर चीज के बारे में हम यहाँ विस्तार से बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो अब सबसे पहले हम इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की बात कर लेते हैं। 21 जुलाई का दिन गुरुवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है। अश्विनी नक्षत्र रहेगा इस दिन और धृति नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा मेष राशि में है, मंगल की राशि में, जहाँ मंगल भी मौजूद हैं और राहु भी मौजूद हैं। तो यहाँ चंद्रमा के आने से त्रिग्रही योग बन गया है, अंगारक योग पहले से बना हुआ है। सूर्य चंद्र की राशि कर्क राशि में है, पुष्य नक्षत्र में। इसके अलावा इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना है और अभिजीत मुहूर्त है दोपहर 12 बजे से बारह बजकर पचपन मिनट तक। 22 जुलाई का दिन शुक्रवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि है। भरणी नक्षत्र रहेगा जो कि मंगल का नक्षत्र है। शूल नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा मेष राशि में ही है, यानी आज भी त्रिग्रही योग है। सूर्य कर्क राशि पुष्य नक्षत्र में और अभिजीत मुहूर्त दोपहर 12 बजे से बारह बजकर पचपन मिनट तक। तो ये हो गई है ग्रहों की स्थिति। अब इसी के अनुसार हम जानेंगे कि ये जो समय है ये आपके लिए कैसा रहेगा। इस ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है, तो चंद्रमा की जो स्थिति है वो काफी मायने रखती है, बाकी ग्रहों का भी प्रभाव रहेगा। तो चलिए जानते हैं विस्तार से कैसी ये दिनचर्या आपके लिए रहेगी। तो देखिए, कन्या राशि के लोगों के लिए आज संतान से सुख प्राप्ति का योग है। संतान की तरफ से कोई ऐसी खुशी आपको मिल सकती है जो बड़ा खुशी देने वाली है, या फिर आपके जीवन साथी के कार्यक्षेत्र में कुछ ऐसी खुशखबरी मिल सकती है जिससे घर परिवार का माहौल बदल जाएगा। सेहत बड़ी अच्छी दिखाई दे रही है आज आपकी, सेहत बड़ी फिट है और आज अपने प्रिय के साथ बड़ा अच्छा बर्ताव करें आप, उनके साथ अच्छा बर्ताव करेंगे तो आज पूरा दिन आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा। जो चंद्र की स्थिति है उसकी वजह से आप, आपका जो धन है वो घर की चीजों पर ज्यादा खर्च हो सकता है।
तो आप अपने धन को संचय करने के बारे में ज़्यादा सोच विचार करें, किस तरह से आप अपने धन को संचय कर सकते हैं, उसके बारे में ज़्यादा आपको सोचना होगा। स्टॉक मार्केट से जुड़े हैं, म्यूचुअल फंड से जुड़े हैं, तो उनमें निवेश करना आपके लिए बड़ा फ़ायदेमंद रह सकता है आज। आज आपके अंदर जुनून होगा कुछ करने का, उत्साह भी होगा और इन चीज़ों से लाभ भी होता हुआ दिखा रही है, सकारात्मक परिणाम मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। किसी खास के साथ आज अपने आप को काफ़ी अच्छा महसूस भी कर पाएँगे। और इस दौरान देखिए, अगर हम पारिवारिक स्थिति की बात करें तो पारिवारिक जीवन आपका बहुत उत्तम बना हुआ है। परिवार में स्थितियाँ बहुत अच्छी बनती दिखाई दे रही हैं। धन संपत्ति के मामले में भी कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो, ये जो दिन है ये बड़ा उत्तम रहेगा। व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए भी ये दिन बड़ा कामयाबी भरा है, एनर्जी से भरा है। एनर्जी, फुल एनर्जी के साथ आप अपने काम काज पर ध्यान देंगे। इसके अलावा अगर आप अपने किसी आ, किसी अपने शौक को छोड़ना चाहते हैं तो ये दिन अच्छा है। अगर आपका वो शौक आपको परेशान कर रहा है तो अच्छा दिन है, आप उसकी शुरुआत कर सकते हैं। आपसे कोई जलने वाला व्यक्ति आपसे बहस कर सकता है, ऐसे में आप शांत रहेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि जो व्यक्ति जल रहा है उसको उसके हाल पर छोड़ें और अपने काम पर ध्यान दें, क्योंकि आप हर किसी को जवाब नहीं दे सकते, हर किसी को आप सुधार नहीं सकते। तो अच्छा रहेगा शांत रहकर अपने टाइम को एंजॉय करें, क्योंकि आप, आपने अगर कुछ सफलता पाई है तो उस सफलता से बहुत लोग परेशान दिखाई दे सकते हैं। साथ में कुछ आपके कामकाज को सराहेंगे भी, लेकिन फिर भी आपको बस शांत रहना है और अपने तक चीजों को सीमित रखना है, क्योंकि ये आपकी मेहनत का फल है और अपनी मेहनत को अपने आप आप एंजॉय करें, अपने परिवार के साथ एंजॉय करें। अपने भविष्य के लिए कुछ निवेश करने के बारे में सोच विचार कर सकते हैं। हो सकता है बच्चों की शिक्षा के लिए किसी योजना को आप लेना चाहते हो, तो देखिए आज का छोटा सा निवेश कल बड़ी बचत बनकर आपके सामने आ सकता है। इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट करें जो आपको आगे चलकर प्रॉफिट देकर जाएं। रोमांटिक दिन है प्रेम जीवन के मामले में। आज काफी आपका जो प्रेमी का बिहेवियर है वो बहुत अच्छा रहेगा और आज कन्या राशि के जातकों को अतिरिक्त आय के साधन भी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। बस बेकार की अफवाहों को, अफवाहों से आपको दूर रहना है, तो आपकी जो दिन है वो बड़ा खुशनुमा बन जाएगा, बहुत उत्तम बन जाएगा। अब बात करेंगे 21 जुलाई। 21 जुलाई का दिन कैसा है? तो मेष राशि में ही चंद्रमा है। आपका हो सकता है कुछ काम करने का मन हो, कुछ काम करने का मन ना करे, ऐसी वो रह सकता है। कहीं घूमने फिरने में ज्यादा ध्यान आपका लगा रहेगा। किसी पार्टी को एंजॉय कर सकते हैं, किसी की बर्थडे पार्टी या किसी तरह की और पार्टी को आप एंजॉय इस दिन जरूर कर सकते हैं। देखिए आपकी कोई भी जिम्मेदारी हो, चाहे वो व्यक्तिगत हो, चाहे प्रोफेशनल हो, आपके प्रोफेशन से जुड़ी हुई हो, तो इसी तरह की जिम्मेदारी को सबसे पहले पूरा करने के बारे में सोचें, उसके बाद अपने एंजॉय करने के बारे में सोचें, वरना परेशानी हो सकती है। दिन का अधिकतम लाभ उठाने के बारे में ना सोचें, अपने काम पर ज्यादा ध्यान दें।
ताकि आप बाद में आराम कर सकें। वरना आप आज अपने काम को कल पर टाल देंगे तो उस कल में आपको परेशानियाँ हो सकती हैं। आज दोपहर तीन बजे से पाँच बजे तक का समय बहुत उत्तम दिखाई दे रहा है। इस समय अवधि में आपके कुछ अच्छे काम हो सकते हैं। नए विचारों के साथ काम करना आपके व्यवसाय को लाभ पहुँचा सकता है और आपके जो अधिकारी हैं, आपके जो सहयोगी हैं, उनका उत्साह दिखाई देगा आपको काम करते हुए। ये आपके कार्यक्षमता को दिखाने का भी दिन है। अच्छा मौका है अपनी कार्यक्षमता को दिखाने का। इससे आप जो चाहे वो पा सकते हैं। तो इस तरह से कामों से आपको ज़रूर जुड़ना है। बहुत अधिक प्रेम जीवन अगर आप अविवाहित हैं और प्रेम विवाह करना चाहते हैं, तब स्थितियाँ थोड़ा सा आपको परेशान कर सकती हैं। घर वालों से बात करना चाहते हैं तो आज के दिन रुकें, आज बिल्कुल ना बात करें आ, आगे जो समय आएगा तब आप कर सकते हैं। लेकिन कारोबारियों के लिए दिन उत्तम है। जिस काम को आप अधूरा समझ रहे थे आज वो पूरा हो सकता है। फ़ायदे का दिन है। साथ में कामकाज की वजह से थोड़ी थकान भी हो सकती है। आराम करें वरना परेशानी बढ़ जाएगी। बीच बीच में आराम ज़रूर करते रहें। ज़्यादातर चीज़ों को आप सुलझाते हुए दिखेंगे। और आज मुलाकात आपके भविष्य में होने वाले साथी से भी हो सकती है। तो ये आपके लिए काफ़ी अनुकूल दिन रह सकता है, काफ़ी अच्छा रह सकता है। शिक्षा की अगर बात करें तो इन दोनों ही दिनों में जो शिक्षा की स्थिति है स्टूडेंट्स के लिए दिन जो है वो काफ़ी फेवरेबल बना हुआ है। देखिए, अष्टम भाव में चंद्रमा है और अष्टम भाव में जो चंद्रमा की स्थिति है वो कुछ शोध के कार्य जो करते हैं, शोध की जो शिक्षा से जुड़े हुए हैं, हायर एजुकेशन से जुड़े हैं, उनके लिए बहुत उत्तम है। उनके लिए स्थितियों को बहुत बेहतर करने वाला है। तो कुल मिला के दो दिनों को आप अच्छे तरह से एंजॉय कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।